रूस यूक्रेन युद्ध के दौरान यूक्रेन में फंसे एमबीबीएस के लगभग 20,000 छात्र फंसे होने के दौरान केंद्र की मोदी सरकार ने गंगा अभियान के तहत एयरफोर्स की मदद से छात्रों की वतन वापसी का जिम्मा लेते हुए हजारों छात्रों को वतन वापस ला चुकी है। वहीं आज सिकंदरा थाना क्षेत्र की छात्रा ने वतन वापसी के दौरान बताया कि युद्ध के मैदान में भारतीय ध्वज के चलते आज हम अपने घर सुरक्षित वापस आ चुके हैं। युद्ध के दौरान तीन रंगों के राष्ट्रीय ध्वज और केंद्र की मोदी सरकार के कुशल नेतृत्व के चलते सभी छात्रों की वतन वापसी बहुत जल्द होगी। यूक्रेन में फंसे हुए एमबीबीएस के भारतीय छात्रों को निकालने के लिए भारत सरकार एयरफोर्स की तरफ से मिशन गंगा के तहत आज सिकंदरा मोहम्मद नगर की रहने वाली जानवी कटियार सही सलामत सुरक्षित आज अपने घर सिकंदरा पहुंच गई हैं। सिकंदरा पहुंचते ही सबसे पहले उप जिलाधिकारी सिकंदरा महेंद्र कुमार ने सूर्य होटल पर जानवी का स्वागत कर घर वापसी की ढेर सारी बधाई दी। जानवी के घर पर पहुंचते ही घर वाले गेट पर ही खड़े होकर जानवी की मां ने तिलक कर आरती उतारी। वहीं जानवी कटियार ने भारत के झंडे के साथ भारत माता की जय, वंदे मातरम के नारे भी लगाए। जानवी कटियार ने बताया कि ये 8 दिन हम भारतीय तिरंगे के सहारे ही सुरक्षित रहे। वापसी के समय रूस यूक्रेन युद्ध के दौरान हम और अन्य छात्र भारतीय ध्वज लेकर वापस आ रहे थे, जहां हमने देखा कि पाकिस्तानी छात्र अपनी जान बचाने तथा वतन वापसी के लिए भारतीय ध्वज को लेकर भारत माता, वंदे मातरम, मोदी सरकार जिंदाबाद के नारे लगाकर अपनी जान बचाने में लगे हुए थे। जहां हमें एहसास हुआ कि हमें गर्व है कि हमने ऐसे देश में जन्म लिया है जहां पर मुल्क इन तीन रंगों को सलाम करता है। हमें आज गर्व हो रहा है कि हम भारतीय हैं और इस मुल्क की हिफाजत का जिम्मा एक मजबूत कंधे पर निर्भर है, जिसका नाम है नरेंद्र मोदी, जिसके चलते आज हम अपने वतन वापस आ चुके। आप सब देख रहे हैं कि देश की बेटी की वतन वापसी के दौरान की khas khabar Indian prime news पर जंग बहादुर सिंह के साथ।
भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे मोदी जी।